तो सबसे पहले हम बात करेंगे एंजेलॉन लिमिटेड के बारे में। सो एंजेलॉन लिमिटेड की बात करें तो इस कंपनी में आज के दिन दो तीन इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ चुका है। सो डायरेक्टली उस न्यूज़ के ऊपर जाने से पहले अगर हम स्टॉक की कुछ परफॉर्मेंस की बात करें, जैसे कि फ्राइडे के दिन की परफॉर्मेंस। सो अगर हम फ्राइडे के दिन बात करते हैं स्टॉक में हमें एक फ्लैटिश परफॉर्मेंस देखने को मिला था। पिछले पाँच दिन की बात करें तो तीन परसेंट डाउन, और अगर हम पिछले एक दो मंथ की परफॉर्मेंस को देखोगे तो आपको एक अच्छे खासे गिरावट देखने को मिल जाएगा, लगभग नौ परसेंट के आसपास की गिरावट। एग्जैक्टली देखोगे टॉप से तो ये गिरावट आपको लगभग सेवनटीन से लेकर एटीन परसेंट तक देखने को मिल जाएगा। और रीज़न बहुत सिंपल है कि कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर, मतलब कंपनी के नंबर की बात करें, ऐसे नहीं कि कंपनी के नंबर बहुत ख़राब थे, बट उसके कंपेयर में मतलब जिस प्रकार के स्टॉक ने एक तरफा अपने इन्वेस्टर को रिटर्न बना के दिया है, अगर आप एक एक साल के परफॉर्मेंस को देखोगे तो टॉप लेवल से फिफ्टीन सिक्सटीन परसेंट डाउन होने के बाद भी एक साल के पास आज भी दो सौ दो सौ परसेंट के प्रॉफिट है। मतलब हज़ार के लेवल से उसने जिस एक तरफा जिस प्रकार की तेज़ी दिखाए, तो ऑब्वियसली जो स्टॉक टॉप पे थे तो उम्मीद तो हो गया होगा ना कि आपने एक साल में दो सौ परसेंट के प्रॉफिट बना के दिया, तो क्या इतने टॉप पे आप डिजर्व करते हो? तो डिजर्व वाले नंबर दिखाना चाहिए ना। लाइक के पी I T को देख लो, स्टॉक इतने टॉप पे होने के बाद भी फिर उसने एक टॉप बनाया, हो सकता है वो दो हज़ार को भी टच करे। रीज़न क्या है? तो बाजार ने जितना सोचा था कि भाई हमें एक सौ बीस करोड़ के प्रॉफिट चाहिए, एग्जाम्पल के बता रहा हूँ मैं, उसने दिखा दिया एक सौ तीस करोड़। तो इसी प्रकार के इससे उम्मीद किया था कि भाई एक सौ बीस करोड़ के प्रॉफिट दिखाओ, इसने दिखाया नब्बे करोड़ या एक हंड्रेड करोड़। तो जितना स्टॉक भागेगा तो उन स्टॉक के ऊपर उम्मीद हमें कुछ ज़्यादा ही बनते हुए देखने को मिल जाता है। तो ठीक है, उम्मीद को फुलफिल नहीं कर पाए तो उसके चलते स्टॉक में हमें अच्छे खासे, मतलब जिसके पास भी ये प्रॉफिट है ना, एक एक साल वाले के पास, दो दो साल वाले के बाद, तीन तीन साल वाले के बाद, हर कोई कि चलो यार नंबर थोड़ा सा इतना अच्छा नहीं है तो थोड़ा बहुत हम प्रॉफिट बुकिंग कर लेते। सो इसी के चलते इतने तेज़ी के बाद थोड़ा बहुत हमें करेक्शन देखने को मिला। तो प्रॉब्लम सिर्फ उन्हीं को हो रहा है, ना ही सिक्स मंथ वालों को हो रहा है, ना ही तीन मंथ वालों को, ना ही एक साल वालों, ना ही पाँच साल वालों। पाँच साल तो है नहीं, प्रॉब्लम सिर्फ उन्हीं को हो रहा है जिन्होंने फिफ्टीन जनवरी या उससे पहले बाय किया होगा, कंपनी के नंबर आने से पहले या एक मंथ पहले जिन्होंने बाय किया होगा, सिर्फ उन्हीं के पास ये स्टॉक लॉसेस में। तो उनको क्या करना चाहिए, तो उस पॉइंट के ऊपर हम दोबारा जरूर आएंगे, बट उससे पहले कंपनी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम कवर कर लेते हैं। जो कि कंपनी के नंबर के बाद कंपनी ने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी मेंशन किया, जो कि आप देख सकते हो कि कंपनी फोकस करेंगे on growth market in India, particular trading individual tier three market for equity investment. और उसी के साथ साथ वर्किंग करेंगे new tariff plan to attract new customer and expand the market. और उसके बाद कंपनी के जो कैश सेगमेंट है दोस्तों, तो कैश सेगमेंट में के जो कंपनी के मार्केट्स है वो भी हमें इस क्वार्टर में अच्छे खासे इंक्रीज होते हुए देखने को मिला। और बाकी कंपनी प्लानिंग करे to transform N X T platform for deeper engagement with client and relevant product roll out.
और बाकी तो आपको बताया कि कंपनी आने वाले टाइम में स्टार्ट करेंगे wealth management business and working on strategy. और बाकी वो तो चाहती है कि जो एमसी बिजनेस है उनके भी लाइसेंस उनको मिल चुका है, तो आने वाले टाइम मतलब जब सेबी से पूरे अप्रूवल आ जाएगा जो भी नेसेसरी चीज़ है, तो आपको ये आ, कुछ फंड भी आपको साथ से लॉन्च करते देखने को मिल सकता है। जैसे हाल ही में हमने ज़ेरोधा अपना फंड लॉन्च करते देखने को मिला, तो कंपनी म्यूचुअल फंड बिजनेस में भी वो अच्छा खासा आपको एंटर करते देखने को मिल जाएगा। और आप इनके क्लाइंट बेस भी बहुत कमाल के है, तो ईजिली उस सेक्टर में या फिर उस सेगमेंट में वो भी कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकता है। और बाकी आपको पता है कि कंपनी की जो जो एफ एन ओ सेगमेंट है और जो A D T O A D T O growth है दोस्तों, वो भी हायर देन ऑर्डरिंग ग्रोथ हमें देखने को मिलता है। और focus on retail A D T O order per client tracking market share to ensure retention of market share की बात करें तो। और उसी के साथ साथ उन्होंने ये भी चीज़ें मेंशन किया कि वो फोकस करेंगे दोस्तों on growing asset business unit and building strong foundation for further expansion. Company की दोस्तों यही सबसे बेस्ट क्वालिटी है कि कंपनी रुकती नहीं, मतलब इतने कमाल की ग्रोथ दिखाने के बाद भी तीन तीन साल में कंपनी के साइज दस दस बीस बीस गुना होने के बाद भी, कंपनी इतने टॉप पे पहुंचने के बाद भी अभी भी जो इन, इनके जो ग्रोथ की स्ट्रेटेजी है वो भी हमें कंटिन्यू देखने को मिले। तो यही कंप मतलब यही जो पॉइंट है बाकी और ब्रोकिंग कंपनी से इन कंपनी को बहुत ज़्यादा अलग बनाती है। बाकी इनके मार्केट शेयर वो भी मैं आपको बहुत बार दिखा चुका हूँ। ओवरऑल इक्विटी मार्केट शेयर में देखोगे तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखना दोस्तों, क्यों स्टॉक इतना कमाल के दिखा रहा है और मैं क्यों बार बार बोलता हूँ कि टॉप ने चार हज़ार पे बाय किया ना, तीन हज़ार नौ सौ पे, क्यों ये कुछ साल बाद आपको चार हज़ार के स्टॉक आपको बारह पंद्रह सोलह भी देखने को मिल सकता है। आप ग्रोथ देख लो, तीन साल में कंपनी के मतलब कुछ सालों के अंदर कंपनी की ग्रोथ कितना दिखा है, वन पॉइंट थ्री एक्स के हिसाब से कंपनी ने ग्रोथ किया। मतलब दो हज़ार बाईस क्यू थ्री में कंपनी की जो इक्विटी में जो मार्केट शेयर है ट्वेंटी परसेंट थे, आज वो डेटा इंक्रीज होकर ट्वेंटी सेवन परसेंट के आसपास हमें जाते हुए देखने को मिल रहा है। बाकी एफ एन ओ सेगमेंट वो भी देख सकते हो, वो भी इसी प्रकार की ग्रोथ दिखा है, बहुत कमाल की ग्रोथ। और कैश की बात करें ये इतने नहीं है, बट फिर भी देखोगे अप्स एंड डाउन होता है, फिर भी इनकी ग्रोथ आपको अच्छे देखने को मिलेगा। और बाकी कमोडिटी देखोगे तो वो भी आपको अच्छे देखने को मिलेगा। बट हमारा फोकस, या फिर कभी भी अगर आप इसको स्टडी करते हो तो इन दोनों के ऊपर फोकस बना के रखना, एक तो ओवरऑल इक्विटी, दूसरा एफ एन ओ, इन दोनों में मार्केट शेयर इंक्रीज होना चाहिए। अगर इन दोनों में मार्केट शेयर डिक्रीज होता है तो थोड़ा बहुत रेड सिग्नल है और भी हमें डीपली स्टडी करना पड़ेगा, क्योंकि मैक्सिमम इनकम कंपनी के इन्हीं दो सेगमेंट से आता है, एक हो इक्विटी और एक हो एफ एन ओ सेगमेंट। जितना ज़्यादा लोग ऑप्शन ट्रेड करेगा, जितनी ज़्यादा अगर आप इक्विटी में ट्रेड करोगे, स्टॉक बाय करोगे, सेल करोगे, इन्वेस्टमेंट करोगे, उन दोनों में से सबसे ज़्यादा सिर्फ ये नहीं मैक्सिमम ब्रोकिंग कंपनी आपको कमाते हुए देखने को मिलती है। इन्हीं में सबसे ज़्यादा पैसा है, क्योंकि ऑप्शन आपको पता है कि वो वीकली में सारी चीज़ें होता है, और आपको पता है कि जो इक्विटी रहते हैं यानी कि स्टॉक, वो तो आप ट्रेडिंग भी कर सकते हो, आप शॉर्ट टाइम शॉर्ट ट्रेडिंग भी कर सकते हो, आप शॉर्ट टाइम इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हो। तो इन दोनों में कंपनी सबसे ज़्यादा कमाते हैं और दोनों में कंपनी के मार्केट शेयर बहुत ही कमाल की ग्रोथ दिखा रहे हैं। तभी जाके ये कंपनी एक टाइम पे आज से कुछ साल पहले टॉप टेन में आने वाले थे, टॉप टेन फिफ्टीन में, आज ये टॉप थ्री में आने वाली ब्रोकिंग कंपनी। और माइट भी अगर ऐसे परफॉर्मेंस रहा और ऐसे अगर अपने बिजनेस को वो एक्सपांड करता रहा तो शायद से वो ज़ेरोधा का भी बीट करके भी एक दिन आपको ये भी सुनने को मिलेगा कि इंडिया के दूसरे नंबर पे आने वाली ये ब्रोकिंग कंपनी है। सो Angel One की बात करें तो दोस्तों तभी तो जाके ये स्टॉक आपने देखा होगा, ये स्टॉक तीन तीन साढ़े तीन सालों में ग्यारह सौ ग्यारह सौ परसेंट के प्रॉफिट है, इतने मतलब टॉप से गिरने के बाद, नहीं तो ये प्रॉफिट हमें चौदह सौ परसेंट तक देखने को मिलता था। ठीक है, ये चीज़ें चलते रहे दोस्तों। इससे पहले आप खुद सोच लो, जो दो हज़ार के लेवल को उसने फर्स्ट टाइम अचीव किया था, एक ऑल टाइम हाई, तो उसके बाद स्टॉक गिरा नहीं था, बिल्कुल गिरा था, उसके बाद फिर गिरा था। इस लेवल को अचीव करने के लिए उसको एक से डेढ़ साल लगे। क्या खत्म हो गए? बिल्कुल भी नहीं। आज जिन्होंने दो सौ पे होल्ड भी किया, मैंने सेम स्टेटमेंट कहा था होल्ड करोगे तो पैसा डेफिनेटली बनेगा। दो सौ पे होल्ड किया, फिर स्टॉक चार हज़ार के आसपास गए थे, पैसा डबल डेढ़ साल में। तो डेढ़ साल में भी जिन्होंने होल्ड भी किया होगा, जिन्होंने एवरेज किया होगा, उनके तो और भी कमाल के प्रॉफिट बने, पर जिन्होंने सिर्फ होल्ड भी किया आज भी उनके पैसा डबल के आसपास है। तो डेढ़ साल में अगर आपका पैसा डबल होता है तो क्या खराब रिटर्न है। तो बस इतना कहना चाहूँगा, अगर आपने जल्दबाजी में तेजी को देख के बाय किया होगा तीन हज़ार नौ सौ पे, अगर आप ये बोलते हो कि मैंने बिजनेस को देख के बाय किया, मुझे लगता है ये कंपनी डेफिनेटली इंडिया में और भी लोग जुड़ने वाले मार्केट में। अभी तो सिर्फ चौदह करोड़ नंबर है, उनमें से भी कुछ ही करोड़ लोग बाजार में एक्टिव रहता है। ये डेटा और भी इंक्रीज होने वाले, लोगों के इनकम लगातार ग्रो हो रहा है, तो ये लोग बाजार में फिर से एंटर करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, तो उनमें ब्रोकिंग कंपनी में देखा जाए तो Angel One बहुत अच्छे प्रॉफिट दे रहा है और आगे भी देगा। इस चीज़ के चलते आपने बाय किया तो लॉजिक है आपके पास, आप होल्ड करोगे तो एक टाइम बाद देखोगे ये चार हज़ार के स्टॉक आपको बारह पंद्रह सोलह भी ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। और उसी के बीच में उससे पहले शायद से आपको ये कुछ ना कुछ कॉर्पोरेट एक्शन भी देते हुए देखने को मिल जाएगा। तो अच्छी कंपनी आप डेफिनेटली बने रह सकते हो। और कोई टारगेट के लिए पूछ रहा है कि कोई ब्रोकरेज हाउस बोलता है फिर से तीन हज़ार जाएगा, देखो इससे पहले नंबर के बाद ये तीन हज़ार नौ सौ किया, तीन हज़ार नौ सौ को भी ब्रेक कर दिया था, तो खत्म हो गया। कोई खत्म मतम नहीं होता दोस्तों, जब तक कंपनी के बिजनेस अच्छा हो रहा है आप उसमें डेफिनेटली बने रह सकते हो। अगर इसने तीन हज़ार दो सौ को पचास के जो ब्रेक किया, अगर उसी के लेवल को सस्टेन करे तो फिर से वो तीन हज़ार पाँच सौ को ब्रेक करने की कोशिश करेगा। अगर ब्रेक कर दिया, सस्टेन करे, तो बहुत ही शॉर्ट पीरियड के अंदर आपको फिर से वो ऑल टाइम हाई भी अचीव करते देखने को मिल जाएगा। अच्छी कंपनी आज नहीं तो कल ये चार हज़ार भी जाएगा, पाँच भी जाएगा, छः भी जाएगा, सात आठ भी आपको लॉन्ग टाइम में जाते हुए देखने को मिल जाएगा। तो अगर अपन टॉप पे बाय किया, ये लॉस में निकलने वाली कंपनी, अगर आप टाइम देने के लिए रेडी हो तो आपको फ्यूचर में बहुत अच्छे खासे रिटर्न बना के भी ये दे सकता है। किसी को एंट्री लेनी है तो स्टॉक टॉप लेवल से सिक्सटीन से लेके एटीन परसेंट डाउन है, तो ज़्यादा नहीं। अगर आपको ये कंपनी अच्छी लगते हैं तो इस सपोर्ट लेवल पे एक स्टॉल में से आप अपना शुरुआत करके चल सकते हो, क्योंकि मान लो फिर से स्टॉक तीन हज़ार पे आ जाए तो और एक स्टॉल में लगा देना, फिर से स्टॉक अट्ठाईस सौ पचास पे आ जाए तो और एक स्टॉल में लगा देना, सत्ताईस सौ पचास पे आ जाए तो और एक स्टॉल में लगा देना, क्योंकि मान लो क्वार्टर फोर के नंबर भी खराब आता है तो फिर से स्टॉक में करेक्शन आ सकता है, बट वो शॉर्ट टाइम का रिएक्शन होगा, but long time as a ये देख सकते हो इतने मल्टीप्लाई गिरावट होने के बाद स्टॉक दो दो साल चला नहीं, तब भी तीन साल वाले के पास हज़ार परसेंट रिटर्न होता है। ये है लॉन्ग टाइम। तो लॉन्ग टाइम होल्ड करोगे अप्स एंड डाउन रहेगा, बट ये आपको प्रॉफिट बना के डेफिनेटली दे सकता है। दूसरा स्टॉक की बात करें तो CDSL limited. तो अगर हम CDSL की बात करें तो सेम ये भी स्टॉक नंबर के बाद एक फ्लैटिश परफॉर्मेंस, बार बार इस लेवल को वो हिट करता है, ब्रेक करने की कोशिश करता है, ब्रेक भी करता है पर वो सस्टेन नहीं कर पाते हैं। और ये जो कंसोलिडेशन है पिछले दो तीन मंथ से हमें देखने को मिला, मतलब नवंबर मंथ में इसने इस लेवल को अचीव किया था, अभी इस लेवल को बार बार वो ब्रेक करने की कोशिश कर रहे हैं। ब्रेक करने के बाद, ब्रेक करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके ऊपर क्लोजिंग दिखाना ये इंपॉर्टेंट है, उसके बाद ही जाकर बड़ा बाइंग आता है। तो देखते हैं कब तक ब्रेक आता है। हाँ, इस लेवल, इस स्टॉक को थोड़ा सा खराब लगता है कि ये स्टॉक एटलीस्ट पच्चीस सौ या तीन हज़ार के ऊपर हो तो थोड़ा सा मतलब हर किसी को थोड़ा अच्छा फील होगा, इसलिए क्योंकि एक तो आप इसके अर्निंग को देखोगे तो ऊपर है, बस स्टॉक प्राइस नीचे है। तो अगर स्टॉक और भी थोड़ा सेवेंटी के आसपास अर्निंग इसके चला जाता है प्राइस, और आप ऐसा बोल सकते हो कि ढाई हज़ार से लेकर तीन हज़ार के आसपास स्टॉक अगर चला भी जाता है तो भी इसे एक फेयर वैल्यू के हिसाब से माना जाएगा अभी के कंपनी के परफॉर्मेंस के हिसाब से। और दूसरा C D S L sorry Angel One limited और BSE, इन्होंने ऑल टाइम को ब्रेक करने के बाद फिर एक बहुत बड़ा रैली दिखा है। ऑल टाइम से भी इसने पैसा दो दो गुना बनाते हुए देखने को मिला, बट CDSL एक ऐसा स्टॉक है, इसने सिर्फ ऑल टाइम को ब्रेक किया, लेकिन अभी तक ऑल टाइम के बाद कोई ऑल टाइम रैली नहीं दिखा है। तो अगर इसने दो हज़ार को ब्रेक करने के बाद अगर इसने पच्चीस सौ छब्बीस सौ के आसपास भी चला जाता है, एटलीस्ट जिन्होंने यहाँ पे बाय किया था उनको उनको भी अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा और स्टॉक के जो लेवल है वो भी एक अच्छे लेवल पे पहुँच जाएगा। तो जिसके पास भी आज नहीं तो कल दो हज़ार, आपको पता है कोई भी लेवल परमानेंट होता नहीं है, आज नहीं तो कल ब्रेक होने वाला है, ये ढाई हज़ार भी जाएगा, तीन चार पाँच भी आपको लॉन्ग टाइम में जाते हुए देखने को मिल जाएगा। तो और आपके पास है CDSL लॉन्ग टाइम के लिए बहुत अच्छी कंपनी है, लॉन्ग टाइम में आपको ये बहुत ही कमाल की ग्रोथ दिखाते हुए देखने को मिल सकता है। और सेम अगला स्टॉक की बात करें तो BSE limited. अगर हम BSE limited की बात करें तो एक दिमाग बहुत सारे लोगों को दिमाग, मतलब एक पॉइंट तो सभी के दिमाग में चल रहा होगा जो लोग फ्रेश बाइंग अभी तक नहीं किया, स्टॉक टॉप लेवल से टेन परसेंट डाउन है, तो क्या टेन परसेंट में एक स्टॉक में लगाना चाहिए? तो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको कंपनी अच्छी भी लगता है फिर से आपको मौका देगा, ऐसे स्टॉक में एटलीस्ट तीस परसेंट, पच्चीस से तीस परसेंट डिस्काउंट मिले तो आप एक स्टॉक में लगाने के बारे में विचार कर सकते हो, क्योंकि ये स्टॉक जो स्टॉक आपको सिक्स मंथ में डेढ़ सौ परसेंट, एक साल में पौने चार सौ परसेंट और पाँच साल में ग्यारह सौ ग्यारह सौ परसेंट के प्रॉफिट बना के दे, वो भी इसी प्रकार रॉकेट की तरह, तो जब वो गिरेगा तो उसी प्रकार का। और आपको पता है इसके जो बिजनेस मॉडल है बहुत ही यूनिक है, एक्सचेंज है ये, और जब जब बाजार में तेजी आएगा इन तीनों स्टॉक में तेजी देखने को मिल जाएगा। जब बाजार गिरेगा ना, आज तो बाजार टॉप है, जब गिरेगा बाजार, जब स्टॉक चलेगा नहीं एक एक साल, तो ये भी स्टॉक ऐसे ही गिरेगा, इससे पहले भी गिरा था। मैक्सिमम प्रॉफिट्स को भी देख सकते हो। जब बाजार में गिरावट होगा तो स्टॉक भी गिरेगा एक तरफा, जब बाजार में तेजी तो स्टॉक भागेगा, बाजार गिरेगा तो फिर ये गिरेगा। तो होल्ड कर लो, आपको बहुत अच्छा खासा एटलीस्ट दो हज़ार पे आने दो, बीस पच्चीस परसेंट अब डिस्काउंट कंप्लीट हो जाए दो हज़ार पे, तो एक स्टॉक में आप लगाने के बारे में विचार कर सकते हो। ये भी तीनों कंपनी लॉन्ग टाइम के लिए अच्छे हैं, लॉन्ग टाइम में और भी कमाल की ग्रोथ ये दिखा सकती है। आखिरी स्टॉक की बात करें तो कैनरा लिमिटेड, कैनरा बैंक। तो कैनरा बैंक की बात करें तो हाल ही में आपने देखा होगा कि एक मंथ में स्टॉक ने कमाल की रैली दिखा थी ट्वेंटी एट परसेंट। रीजन था कि कंपनी ने अचानक से अनाउंसमेंट कर दिया कि twenty six Feb को वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के मीटिंग रखेंगे जिनमें वो अनाउंसमेंट कर सकते हैं SPLIT. अब देगा नहीं देगा, अगर देगा तो वन इस टू फाइव का, वन इस टू टेन का, वन इस टू टू का, तो उसके पास सभी का फोकस रहेगा। पर जिसके पास भी वो उनके लिए तो बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। अगर हो सकता है कि इतने दिन बाद अनाउंसमेंट किया तो डेफिनेटली वो कुछ ना कुछ कॉर्पोरेट एक्शन में शायद से दे सकता है।